अन्मूल वचन अखिल भारतिय संत्मत सत्संकि संस्थापक और ग्रहिस्त में आनंद योग के जनक परम संत महात्मा परम पूज श्री यश्पाल जी महाराज अर्थात परम पूज भाई सहाज जीत्वारा प्रितिपादत इन अन्मूल वचनों का पालन करना अति आवश्यक ह ये वचन हमारी ग्रहिस्त आध्यात्मिक साधना के लिए मूल भूत सिद्धान्त हैं जो इस प्रकार हैं हम दुनिया की हर चीज की कीमत आगते हैं अपने मानव जीवन की कीमत भी जाने वह परमात्मा की प्राप्ति हे तु साधना करें मनुश्य योनी एक उपहार है इसलिए परमात्मा को धन्यवाद देते हुए आधा घंटा प्राताहकाल आधा घंटा सायंकाल पूजा अवश्य करें सत्संग सत्नाम वह सद्गुरु को प्राथ मिक्ता देते हुए इसी के आधार पर ध्यान योगा भ्यास अवश्य करें वह ग्रहस्त की कारियों को परमात्मा का कारिश समझ कर उसी की याद में संपन्द करें हर समय ये ध्यान रहे कि गुरु कृपाद्वारा परमात्मा की पवुत्र सत्ता का हमारी आत्मा में वास है अतहे मन में निरंतर अपने इश्ट देव का जाप करें मान सम्मान की इच्छा ना करें वा अपमान से दुखी ना हो परमात्मा की अतरिक किसी और का भय ना करें दोसरों की बुराई न करें न सुने सत्य वा मधुर बोलें अश्नील शब्द मुह से ना निकाले सभी से नम्रता पूर्ण वा सुन्दर व्योहार करें धर्मपत्मी के अतरिक्त अपने से बड़ी से माता जैसा बराबर की से बहन जैसा वा छोटी से पुत्री जैसा व्योहार करें साथ सारत जीवन यापन की आवरश्यक्ताएं अंतहीन है इसलिए अधिक से अधिक समय सत्थसंग में वधन परुपकार में खर्च करें याद रखें ना इस्त्री माया है ना धंदौलत ना ही परिवार माया वह है जो हिर्दे को परमात्मा से तूर हटा दे अतह निरंतर्च सत्संग और सद्गुरु की शरण में रहने का प्रयास करें भोजन अपने इश्ट को अरपन कर प्रसाद रूप में परमात्मा की याद में करें रात्री में सोने से पहले अच्छे बुरे कारियों का आत्म निरिक्षन कर उसका समचित पश्चाताप करते हुए ध्यान करें वह प्रभो की गहरी याद में ही विश्राम करें परमात्मा तू ही है तेरी एक्षा पूर्ण हो जै सातुरुदेव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणों सरणं जै सातुरुदेव जै पद सरणं स्रेय शरूपु चरणों सरणं तिने एट्वण्टी प्रिती अनुवनु बोजनु चैसे एट्वण्टी समय अन्ता कोड़ा येपड़ैते मनम भगवात्समर्ण लो गडिप्वाँओं भगवात्समर्ण लो गडिप्वाँओं बोजनानी पूर्तिगा स्वतागाने परमात्मनामं कलुथंदी ज्यानं कलुथंदी पिरिच्चेकिंची मी मनसुपे मीर उत्तिटी चेसी कुच्चो बेटवल्स नावसनु लेदू एवेक्ते एएते रेंडि पोटला बोजना भगवास्मर्ण लो थीश कुण्टों नाडो आतनी योक्का मनसु स्वतागा भगवानामस्मर्ण लो लग्नो उत्तुंदी अंच्युक्तों नर। इद अन्ता कोड चेईडानिकी ओक चक्कटी उपाय हुँँदी एविटी मन मनसुनी लेदा मन फर्दयान्नी ओक चेनना कप्पू लेदा पात्रगा भाविंचन्डी ओक कप्पूडू टी लेदा काफी उन्दन कोंडी अंदुलो रेंडि चेमचाल पांचदार हैसों अदे विदंगा मनसु लेदा हुरदियो आन्टव является पात्रलो बागोवन नामव आनल यूट रूच्कार मैनल अट्वञेंड़ आ परमात्मनामानी मीर यंतगा व्यासतारो मी मनसु अंतगा भावन नामव उण्डे तवण्डी भांडा गारंगा मारिपोत्नी परिपोर्न रामनामं तो रंगरेंपपड पोट्टिंदी मी मनसु मर्यो हुरदियों ओको कर्द गेंट ओको कर्द गेंट पूज द्वार बागोन नाम अलवार्ट चेसं उधियों अर्धिगंट सायंतर अर्धिगंट मरला उधियों अर्द गंट सायंतर अर्द गंट बोजुन समयान्नी भगोन नामलो गडिपों बोजुनाने परमात्मस्मरलो लो स्वेकरिंचें अधिकोड मनकी पूजा, मर्यो, जानंगा मारिपोईंदी इविदंगा रोजुलोन 24 गंटलो रेंडु गंटल समयान्नी मनकी तेलीकोंडाने अथि सुनायसंग इट्वण्टि कस्टमे इट्वण्टि साधनलो अभ्यासालु चेएकोंडगने परमात्मक अर्पींचों इविदंगा साधनलो मुन्दुक वेल्थू-वेल्थू 24 गंटलो रेंडी गंटल समयान्नी भगवश्मानलो गडिपोंड़ू इएक भजान होगा पाउसके साधसा सभी भाय भेन अपने इस्ट का ध्यान होगा मन सुनमल्लेल माललल्ली तीनी गुरू पदमूलके यंकितमू मन सुनमल्लेल माललल्ली तीनी गुरू पदमूलके यंकितमू अंतरंगमुन अंतरयामिनी तलचेनाकू तोडे मेरू मन सुनमल्लेल माललल्ली तीनी गुरू पदमूलके यंकितमू चिन्मयरोपम् मे मुख कमलम् चिन्मयरोपम् मे मुख कमलम् अम्रुत तुल्यम् मे म्रुत वाक्यम् मे पद कमलम् माक का सेरणम् मुक्ति पदमूलोपमू नडि पिन्तग मन सुनमल्लेल मालललली तीनी गुरू पदमूलके यंकितमू परमपदमूलो परमात्मने चूपे पावनमूर्ति मीरेले भक्ति भावना मन सुननिल्लि पि भक्ति भावना मन सुननिल्लि पि भवसागरमे दाटिंचे दवू मन सुनमल्लेल मालललली तीनी गुरू पदमूलके यंकितमू विशय वासनला वलयमुलोना तीरिगेडी मम्मू मीदरी तेतक दिश्कामंगा चेस्टिनकर्मलो उपकार मेनी विजिय नितिली पि मन सुनमल्लेल मालललली तीनी गुरू पदमूलके यंकितमू संतो मार्गमे सरीय गुना नून दी ज्यानमो नेति करूनिंचि नाव संतो मार्गमे सरीय गुना नून दी ज्यानमो नेति करूनिंचि नाव सत्चंगुलनो ब्रोचेडि नीवू सत्चंगुलनो ब्रोचेडि नीवू क्रूपद्धार ले खूरी पिंचि नावा मनंस नमलेला माललह ललितिनी गुरू पदमूलके यंकितमू ग्रुहस्तास्त्रममुना मुक्तिमार्गमु मनुझुले के लेलो साध्यम्भगुनने ग्रुहस्तास्त्रममुना मुक्तिमार्गमु मनो जुले के लेलो साथ्यम्भगो नने तेली पिति वैया वो ये सपाला तेली पिति वैया वो ये सपाला सद्गुरु देवा तंतु महात्मा मन सुन मल्लेल माललल्ली तिनी गुरु पदमुलके अंकितमु बहुत सुन्दर पर्मात्मा की याद में आंसु आना पर्मात्मा की याद में रोना दुनिया की याद में तो सभी रोते हैं पैसे के लिए सब रोता है मकान के लिए रोता है सब चीदों के लिए रोता है पर्मात्मा की याद में रोना पर्मात्मा की याद में रोना बहुत उची स्थिति है पहली चीज क्या है कि ये जो आंसु है ये आंसु नहीं है ये आंसू आपके इस्ट देव के ताज में जड़े जाते हैं ताज के आंसू है ये संसारिक आंसू नहीं है इसलिए आंसू निकलना कोई बुरी बात नहीं है बहुत लोग अपने इस्ट देव को याद करते हैं और वाब भिगो रोके आंसू रोते हैं बहुत जादा इसका मतब यह नहीं कि बहुत दुखी आदमी है सबसे सुखी आदमी वही है जो परमात्मा की याद में रोता हो ठीक है इसलिए रोना जबर्दस्ती रोना नहीं चाहिए मैं आपको एक एक अग्जामपल बताता हूं हमारे महराजी के गुरु ठीक है 15-16 साल कि कि अंदर गए कि कहते हैं महराज मन नहीं लगता हमारा उन्होंने शिकायत की कि वह बहुत कर्वें 20 साल से ससंग में आते थे महराजी के पास कई कि साब मेरा मन जो लगता नहीं है मेरा ध्यान नहीं लगता और बड़ी मुसीबत है मेरे साथ कि तो जो चच्चा जी महराज थे, उन्होंने उनको suggest किया, कि अपने घर पर जाईए आप, और जाके रोईए, यह उन्होंने का कि जाके रो, रोगे तो ध्यान लगेगा, अब वो गए, अपने घर के उपर, कोई कमरा देखे तो खाली नहीं, किसी में Mrs. बैठी हुई थी, किसी बच्चे बैठे हुए थे, किसी में रिशिदार बैठे हुए थे, तो उनको सच्चा सेफ इस्तान लगा च्छत, टैरेस, टैरेस पर चड़ गए, और टैरेस पर चड़ कर उन्होंने आ करके रोने की कोशिश की, ठीक है, वो जितने मौलने के लोग थे, सारे आगे भार, अपने अपने घरों से, और भ है, यह तो नकल कर रहा है, सब को भैकाता है, पूछा क्या हुआ, तो बड़ी शरम आई उसको, जो पड़ासियों ने पूछा, कि तो क्यों रो रहा था, बड़ी शरम आई, उसके बाद नीचे उतर आए, अपने घर के अंदर, अगले दिन महराजी के पार फिर गए, और ज रोने की कोशिश की, आँसु तो मेरे निकले नहीं, सारे महले वाले खट्टे हो गए, सबने तालिया बजानी शुरू कर दी, क्या है, इसको कोई प्रशानी नहीं थी, तब भी रोने लगाई है, तो बहुत अच्छा हुआ, महराज जी न उसको बोला, कि तुना बहुत क्या अच्छा हुआ महाराज, मुसीवत मेरी आ गई, अब मैं घली से निकलता हूँ, तो सारे कहते की रोता है यह, नकल उतारता है, और आसु निकलते नहीं है इसके, कहते कोई बात नहीं, आज जाके फिर रो, चट के उपर, फिर वो चट के उपर गए है, फिर रोना शु रो, वो फिर जाके चट के उपर रोया, और रोते रोते उसका इतना जबर्दस अपने इस्ट देव के चड़नों में ध्यान लगा, जो उसको बहुत होशी नहीं ना, अगली दिना है, कि महाराज मेरा काम बन गया, आज मेरे इस्ट के चड़नों में बड़ा अच्छा ध्य लगा, तो जो आशू है, ये रोना नहीं है, ये परमात्म के ताज में वो सच्चे मोती हैं, जो लगाए जाते हैं, ठीक है, इसलिए आशू आते हैं, बहुत सुन्दर, इस से सुन्दर इस्टिती पैदा नहीं हो सकते, मन जितना कोमर होगा, बैनों का मन भाईयों से लगता है, क्योंकि उनका मन बहुत कोमल होता है, और भाईयों का मन बहुत हार्ष होता है, इसलिए उनका मन देर से लगता है, ये क्वालिटी है, परमात्म ने दिवी, कि परमात्म ने इसलिए महिलाओं को देवी का सरूप दिया, इतना कुमोल होता है दूसरे का दर्द देखके फॉरण आँखों में आशू आजाते है मदद करने की इच्छा होती है तो रोना कोई बुरी चीज़ नहीं है बहुत अच्छा है और अगर आशू निकलते हैं तो इससे बढ़िया कोई चीज़ नहीं है जब आदमी जाता है परमात्मा के पास गया चला गया क्यों सारे रोते हैं उसके लिए अगर उसकी जगा परमात्मा की याद में रोना शुरू करें तो इससे उची कोई चीज़ नहीं है योग के अंदर बहुत सुन्दर योग है ये येरा मन कोमल होता है फिर्दे में परमात्मा का बास होता है आपड़ु नी रदेवें वे थे अच्चनत सुन्हीतंगा उंटटुंदो अट्वान्टी हरदेवें लो ने परमात्म उंट्रडु अप्पुडु नी रदेवं मनसु कोड़ा कोवमुलंगा चुपमारंगा तैयरूंगा तैयरूंते महात्मल। गुर्देवल। अग्का आट्नी पाटिंचाली तपन्सारी इंटिक विल्यट। इंटिक विल्यट। गदलोक उच्चिन एड़िद्धावण्टे वो गदलोव बार्या, वो गदलोव पेल्लो, वो गदलोव बंदूू। अंदरों कोड़ इल्लां था नीड़िपोयोंदी चेसेदिल्याग मैडमेंदुक विल्यट। मैडमेंदुक विल्यट। एड़िद्धावण्टे एड़िपर आटलेद। भेक्करगा अरवड मोधल। चुट्टुपक्कलवाल अंदरोच्चि उच्छी एँटी एऴा चेस्तनाडू खलललोंच नील्रावट लेजगानी येड़िट्टु पेट्वध्ध पेटबबल अविपटितनाड़न जिप्पी एड़िपेंचना मोधल। आथनको परुपोयंदी गेलीचेना मोधल। वेटकारों वेलकोलों आड़ड मोधल। वेंटने मर्नाड सस्संग्वेंदी परंपुज चेचाजी माराजगर्त चेप्पेड। माराज, मीर ना परूती सिर। येड़िट्वध एड़वड मोधल। येड़वड अलवड चेसको परमार्म कोसो रोधिंचु आज जप्पेर। कानी, लेन एड़िस्तोंटे कन्नील्रावटले सरकथा इरुपोर्वड चूसी नन्नु एड़पिस्तिनार। वेटकारों वेलकोलों आड़ितनार। पूजु चेचाजी माराजगर। परवाले दुरे, वोधियों मल्डी परेइटनींचे जप्पेर। रेंड़ रोज कोड़ा मैड़की, भगोंधन कोसों परमार्म कोसों रोधिंचिरांग परेइटनींचेड। कानी, कन्नील्राले अदे विधंगा, अरवडों बबल पेट्टणों, केगल वेड़न चेशेड। मर्ना उच्चेप्पेड, अवैल सायंत्रों अपटलों परिति, रोजु कोड सस्सं जरु तूंडेदी, चचाजी माराजगर। लालाजी जमानालो, रोजु सस्सं सायंतर सस्संग उच्चेप्पेड, माराज, इवैल कोड़ पन्ना उफलेदी मूडु रोजु मल्ली परेट्निंचे जिप्पेर, मूडु रोज विल्लेडु विल्ली, निजंगाने परमात्म कोशो रोधिंचरों परारणिंचेडु, तनके तिली कुणना ने कल्ला ने कल्ला ने कन्नीलु दारकेंद, असरु दारकेंद प्राविंचे, परमात्मयकस्मनलों, बगोंदन यक ज्ञापकललों एड़िची, एड़िची, एड़िची कोड़, परदी अंतर तेलिक इपेंदी मनसु यंतो तेलिग्ग मुरुदूगा इपोई तदेयकर ज्यानलों मुनुपोयल अर्वसा अंतर गुरुदेवल वद्ध केल्डि माराज, इरोजनाग चक्क का ज्यानन कुदुरिए ने, अनुकोकंद, ने कल्लोंच ने लोच्छे बगवंदन कोसु ना यवक्का, मनसु रदियो लुद, यह अल, निकोड़ परमावत्न चानल पवेल, अगण केली, चकक्कत ज्याना कुदुरिंदी अन्जुप्पेड करनतो, गुरुदेवल वद्धने मनलो अनद मुण अक्क्कचल्यल उट्तौं अन्ना ययाल यथा तंबुडवा इसाधार कानि, अख्क्कचल्यिलों उन्टाय।, यावन चैन्नमाटर ल्टे वेंटने एळिशस्दों उन्टाय। अजुप्ननर गुर्वियोळ। चाला सुन्नितंग, मुरुदूग, कोमलंगा, उन्टाय। अंधिकने मन देसेलो स्तिरीनी, दियावतत तो पोळुस्तों एगत्ति विक्तिकिचे इन्ना कस्तं कली न सरे मुंदुगा करीपमोई बादपड़पय वाल्यो आडवाल मात्रवें मगवाड की उच्छा हर्दियों कुद्धिका केट्नेंगा उन्टुन। करणारणक समय बड़त्तुन। वार्य हर्देंगोड करूत्तुन। कानी सम्यम पड़िते हुआ आडवाल अलक्कादु मान अक्कचलीलीली वोल्ली सूसते एवन दबलाटकुन्टे मुन्दु वाल कळलोंच नहीलों चेस्तोंटै। अलक मनके आणा बादकलिक्ते वोल चाला-चाला एर्चेस्तोंटर। अंचे पेर गुरुदेवल। आ विदवयनेट्वोंटी मुरुदुवयनस्म भावं तुत्तिमेत्तन हैनेट्वोंटी हरदियों उन्डाले परमात्मा दे कोर्कुन्टर। बगोस्मरललों रोधिंचनोंटे अन्ता आसामाशी वीश्यं कादन जिप्तनार गुरुदेवल। परमात्मा गोसो रोधिंचनोंटे साधना अभ्यासूं एक वेरे इदी लेधन जप्पेर गुरुदेवल। बगोस्मरललों रोधिते रोधिस्तरों वार्य हरदियों। स्वतागा परमात्मा चेरनाल पई अच्चन तरते लिक गा लगना उतली अन्जुक्तनार। परमात्मा तुई है तेरी इच्छा पोनो। ध्यान योग के कारिकरम आनन्द योग से निशुल्क जुड़ने के लिए संपर्क करें 9810-239-677